आज से बहुत साल पहले भुवनेश्वर उड़ीसा में एक बच्चे का जन्म हुआ एक बड़ी एक्टिंग फैमिली में, जहां पर बड़े-बड़े एक्टर्स रहा करते थे। उस बच्चे ने ना सिर्फ वो इनहेरिट किया, उनकी एक्टिंग स्किल्स को आगे बढ़ाया, बल्कि कुछ ऐसा भी सोचा कि कुछ ऐसा करके दिखाएंगे अपनी इंडस्ट्री के लिए जिसके बाद सारी दुनिया उनके आगे नतमस्तक होगी। साल बीते, वो लड़का बड़ा हुआ, उसने बहुत सारी फिल्मों में काम किया, मगर अब तक कोई ऐसी फिल्म नहीं की थी जिसको देखने के बाद पूरी दुनिया उनके सामने नतमस्तक हो। लेकिन फिर समय बदला और एक ऐसी फिल्म, एक ऐसी फिल्म उन्होंने बनाई जिसको बनाने के बाद उनके मन में एक तरीके का कॉन्फिडेंस आया कि हाँ, ये कुछ ऐसा किया है जिसको दुनिया को देखना चाहिए। और वो इस इरादे के साथ दूसरे रीजन्स में गया, अपने शहर से बाहर गया और जाकर लोगों से बातचीत करनी शुरू की। इनिशियल रिएक्शंस जानते हैं क्या थे? लोग उस पर हंसते थे, लोग उस पर हंसने लगे कि ऐसा क्या है तुम्हारी फिल्म में, ऐसी तुम क्या बात कर रहे हो कि पूरी दुनिया को अपनी ये फिल्म दिखाना चाहते हो और बैठकर तुम्हारी ये फिल्म दुनिया देखेगी। मगर कहते हैं ना, चमत्कार, चमत्कार कभी भी हो सकते हैं। और यही हुआ जब उस फिल्म को लेकर वो एक डिस्ट्रीब्यूटर के पास गया, तो पहले उस डिस्ट्रीब्यूटर के हंसने के बाद उसने उससे इंसिस्ट किया कि आप इस फिल्म को देखिए, एक बार, एक मौका दीजिए, 10 मिनट के लिए देखिए। और ऐसा ही हुआ, जब उस डिस्ट्रीब्यूटर ने उनकी वो फिल्म देखी तो वो अपने आप को रोक नहीं पाए। डिस्ट्रीब्यूटर ने लेकिन एक शर्त रखी, ये बोला कि हम इस फिल्म को पैन इंडिया रिलीज तो करेंगे, लेकिन ये लैंग्वेज तुम्हारी ही रहेगी जब तक हम ये नहीं टेस्ट कर लेंगे कि वाकई में इस फिल्म के कंटेंट के साथ जन, के साथ जनता कनेक्ट कर रही है, तब तक हम इसको वो चांस नहीं देंगे। और यही हुआ। इलेवेंथ ऑफ नवंबर को एक ऐसी साइलेंट रेवोल्यूशन आया, एक ऐसा तहलका मचा जिसके बाद जितने भी लोग थे ना इंडिया में, वो सब नतमस्तक हो गए उस फिल्म के आगे। वो लड़का कौन था, वो फिल्म कौन सी थी और मैं किस इंडस्ट्री के बारे में बात कर रही हूँ, ये सब कुछ आप समझ चुके होंगे अब तक। तुम्हारी इस लेटेस्ट सीरीज Greatest Stars में आज हम बात करने वाले हैं ऑलीवुड के अपकमिंग बहुत बड़े इंडिया के स्टार, कह सकते हैं इंडिया के pan India star Babushaan Mohanty के बारे में, और साथ साथ में इनकी फिल्म Daman प्लस Daman ने ऑलीवुड को कैसे रिवाइव किया, कौन सी ओडिया बड़ी फिल्म रिलीज होने जा रही है जिसके बारे में शोर मचा हुआ है Twitter पर, ये सब कुछ होगा इस वीडियो में। तो इस वीडियो को एंड तक जरूर देखिएगा और अगर अभी तक मेरे चैनल को Subscribe नहीं किया है तो Subscribe करके बेल आइकन भी दबा दीजिए, क्योंकि ऐसी ही सीरीज, ऐसी ही शानदार इंफॉर्मेशन रिच नॉलेज मैं आपके सामने लाती रहूंगी। तो वो लड़का था तन्मय मोहंती, जिनको हम बाबूशान मोहंती के नाम से जानते हैं। तन्मय मोहंती इनका वो नाम है जिससे ये पैदा हुए, जिस नाम को इनके पेरेंट्स ने दिया, और ये एक फिल्मी फैमिली में पैदा हुए। इनके फादर और मदर दोनों ही ऑलीवुड के बहुत बड़े-बड़े स्टार्स हैं, जिनके बारे में भी हम किसी और वीडियो में बात करेंगे। मगर जब बाबूशान का जन्म हुआ, जैसा कि होता है बड़ी फैमिली में बड़े रिस्पॉन्सिबिलिटीज़ होती हैं, बड़ी एक्सपेक्टेशंस होती हैं, और यही बाबूशान मोहंती के साथ भी था। जितनी बड़ी फैमिली, जितने बड़े उनके पेरेंट्स सुपरस्टार, उतना ही बड़े एक्सपेक्टेशंस बाबूशान मोहंती के सामने आकर खड़े हो गए कि उनको भी ऐसा ही कुछ करके दिखाना है।
फिर क्या था, जब 2007 में उन्होंने अपना करियर स्टार्ट किया तो बहुत सारी बहुत सारी फिल्म्स में उन्होंने काम करना शुरू किया और पहली ही फिल्म से उनको बहुत अच्छी प्रसिद्धि मिली, बहुत प्यार मिला जनता से, क्योंकि उनका फेस काफ़ी चॉकलेटी है, उनकी आवाज़ काफ़ी अच्छी है, तो साथ साथ में उन्होंने सिंगिंग का भी काम शुरू किया और आवाज़ अच्छी होने की वजह से लोगों के दिलों में एक स्पेशल जगह भी बना गए। मगर ऐसी ही फिल्में ना आती ही जा रही थी। नाइन्टीज़ टू थाउजेंड्स का जो दौर था, जो फर्स्ट डेकेड ऑफ टू थाउजेंड था, उसमें कोई ऐसी ब्रेक थ्रू फिल्म नहीं आई थी, बल्कि ये हो रहा था कि हॉलीवुड जो है वो ज़्यादातर साउथ की फिल्म्स को कॉपी करने लग गया था, जैसे रीमेक्स बनते हैं वैसे ही रीमेक्स बनाने लग गया था और कंटेंट की तरफ, रीजनल लोकल फ्लेवर्स की तरफ कोई ध्यान नहीं दे रहा था। इसीलिए हॉलीवुड का कह सकते हैं डाउनफॉल होना स्टार्ट हो गया, लोगों में पॉपुलैरिटी होनी खत्म हो गई और लोगों ने यंग हॉलीवुड स्टार्स को एक तरीके से कैंसिल आउट कर दिया, जिसमें Babushaan Mohanty का भी नाम था। जब ऐसे चैलेंजिंग दौर में आ गए ये, उसके बावजूद भी काम करना Babushaan Mohanty ने नहीं छोड़ा। गाने के थ्रू, एक्टिंग के थ्रू या किसी भी और एक्टिविटी के थ्रू Babushaan Mohanty हमेशा अपने फैंस के बीच बने ही रहे। और फाइनली 2022 में 4 नवंबर को एक ऐसी फिल्म हमारे सामने लेकर आए जिसके बारे में बोलना मेरे ख्याल से शब्द कम पड़ जाएंगे मेरे लिए। इस फिल्म का नाम था Daman. Daman एक रेवोल्यूशन की तरह, एक रेवोल्यूशन की तरह पूरे इंडिया के ऊपर छा गई। पहले उड़ीसा से इसने अपना सारा बजट रिकवर कर लिया था within the time frame of 3 days. और उसके बाद जब इतनी डिमांड बढ़ी तो इसको पैन इंडिया रिलीज किया गया। जैसे मैंने आपको बताया कि जब ये बात करने गए बाकी प्रोड्यूसर्स से, एग्जिबिटर्स से, डिस्ट्रीब्यूटर्स से, तो लोग इन पर हंसते थे, इन पर तंज कसते थे कि हॉलीवुड की फिल्म आखिर कौन देखेगा, आज के टाइम में साउथ की फिल्मों का ज़माना है, कौन देखेगा तुम्हारी फिल्में। मगर वक्त की धारा को बदल दिया इस फिल्म ने और जब इसको पैन इंडिया एक मौका मिला तो इसने एक मौके पे ऐसा छक्का मारा। मगर इसी के साथ चैलेंजेस भी आए। अब चैलेंज क्या आए और इस वक्त Daman को कौन सा चैलेंज फेस करना पड़ रहा है, वो ये कि इसको बाकी लैंग्वेजेस में डब करने की भारी डिमांड है, जिसके चलते पूरी टीम काम में लग गई और जो बाकी फिल्में रिलीज हुई थी उन्होंने स्क्रीन काउंट्स हड़प लिए, सारी स्क्रीन्स हड़प ली। और इस वक्त Daman के पास बहुत गिनी चुनी स्क्रीन्स हैं कि Daman की इस वक्त डबिंग चल रही है, हिंदी में संकेत म्हात्रे इसकी डबिंग कर रहे हैं, दी संकेत म्हात्रे इसकी डबिंग कर रहे हैं, Allu Arjun iconic star, Telugu star, इतने बड़े pan India star Allu Arjun हैं, इस फिल्म को बैक कर रहे हैं। तो जब ऐसे नाम अल्लू अर्जुन, अनुपम खेर, जावेद अली, संकेत म्हात्रे, ऐसे नाम जब जुड़ जाते हैं तो आप सोच लीजिए कि आपकी सफलता तय है। अनुपम खेर सर का नाम मैंने इसलिए लिया है क्योंकि अनुपम खेर ने एक ओडिया फिल्म एक रिलीज़ हो रही है जिसका नाम है प्रतीक्षा, जिसका मैंने ट्रेलर रिव्यू भी किया था आपके साथ और आपने बहुत पसंद भी किया था। फाइनली रिलीज़ हो चुकी है उड़ीसा में और इसको धमाकेदार रिस्पॉन्स मिलना शुरू हो चुका है। तो प्रतीक्षा, अगर आप उस रीजन में रहते हैं ज़रूर देखिएगा। आप ऑलरेडी जानते होंगे प्रतीक्षा के बारे में, इसको लिमिटेड स्क्रीन्स मिली हैं लेकिन इसका कंटेंट बहुत हटके है।
सवाल ये पैदा होता है कि आखिर दमन, दमन ने ऐसा क्या किया, दमन के बलबूते पर आखिर Ollywood रिवाइव कैसे हो गया इतना बड़ा Ollywood? तो जैसे ऋषभ शेट्टी के वर्ड्स है ना, Kannada super duper star Rishab Shetty sir के, regional is universal, more regional is more universal. That means अपना रीजनल फ्लेवर लेकर आइए अपनी कहानियों में और वो ज़रूर सुनी जाएंगी, वो ज़रूर देखी जाएंगी। यही देखा गया दमन के साथ और प्रतीक्षा दोनों के साथ। माइंड गेम के बारे में भी बहुत चर्चा हो रही है, एंथनी के बारे में भी बहुत चर्चा हो रही है, गैंग्स ऑफ पुरी एक उड़िया फिल्म सीरीज़ है, इसके बारे में भी बहुत ज़्यादा चर्चा हो रही है। और मैं इन सभी के बारे में अवेयर हूँ, सभी की चीज़ें, सभी कुछ आपसे ये बताना चाहती हूँ। जो नॉर्थ इंडिया में बैठे हैं लोग, वो इन सभी को एक एक चांस ज़रूर दें। और साथ में एक और इंपॉर्टेंट चीज़ जो आप मुझे बहुत दिन से कह रहे हैं, Indradhanu का ट्रेलर मैंने फाइनली देखा and oh my god, beautiful, it's beautiful. मतलब लोकल फ्लेवर जिसकी मैं बात कर रही हूँ, more regional is universal, exactly that is happening in this trailer and I can not wait for it. Indradhanu जैसे नाम से पता चलता है, rainbow, it's a rainbow of emotions and you are going to lose your heart at looking at the cinematography of this film. बोलते हैं ना कि Odisha is the best kept secret of India, सच बात है। मतलब देखने के बाद ऐसा दिल करेगा कि आप उड़ीसा जाकर ज़रूर देखकर आएँ, इतना खूबसूरत, इतना प्यारा है। और जो इसके सब टाइटल्स के साथ डायलॉग्स हैं उनको देखकर लग रहा था कि एक एक चीज़ दिल को छूने वाली होने वाली है इस फिल्म में। तो Indradhanu ने मेरा दिल ले लिया। Indradhanu का ट्रेलर मैंने देखा, absolutely amazing, absolutely amazing. I think इस फिल्म, ये फिल्म बहुत सारे एक्ोलेड्स और क्रिटिक अवार्ड्स डिजर्व करती है। मुझे लगता है ये जब रिलीज़ होगी इसको बहुत सारे क्रिटिक अवार्ड्स मिलने वाले हैं। Indradhanu को मिस नहीं करना है, Indradhanu जल्दी हमको देखने को मिले। मुझे माइंड गेम के ऊपर कुछ नया पता नहीं चल रहा है और दमन के ऊपर जैसे मैंने आपको बता ही दिया है कि दमन की डबिंग चल रही है, काम चल रहा है, लेकिन शोर कम नहीं होना चाहिए इस फिल्म के लिए। जितना शोर हम मचाएंगे उतना ही ज़्यादा इस फिल्म को हाइप मिलेगा, उतनी ही ज़्यादा स्क्रीन्स मिलेगी, जल्दी इसका काम कंप्लीट होगा और हम सबको ये फिल्म देखने को मिलेगी, क्योंकि quality content is the king. हम जैसे यूट्यूबर्स का यही काम है कि अच्छे क्वालिटी कंटेंट, क्वालिटी एक्टर्स को आप लोगों से मिलवाएं, आप लोगों से, से उनका परिचय करवाएं और उनको उनका डिजर्व्ड रिस्पेक्ट मिले। So this was it about today's episode on Babushaan Mohanty, Ollywood. और Ollywood के बहुत सारे एक्टर्स हैं अभी जो हमको एक्सप्लोर करने हैं, तो ये ना सोचिएगा कि ये आखिरी वीडियो होने वाली है, इसके बाद बहुत सारी वीडियोस मैं आपसे शेयर करती रहूंगी Greatest Stars सीरीज में। So I hope you like this video. If you like it, give it a thumbs up, don't forget to share it and don't forget to subscribe to my channel which is called StorifyingShit.